प्रिय छात्र, एजुकेशन पॉइंट BHG में आपका स्वागत है। इस वीडियो में हम लोग समांतर श्रेणी चैप्टर में प्रयोग होने वाले सभी महत्वपूर्ण सूत्र के बारे में सीखेंगे। समांतर श्रेणी चैप्टर बहुत ही इंपॉर्टेंट है। दसवीं के बोर्ड एग्जाम में इस चैप्टर से 10 मार्क के प्रश्न पूछा जाता है, तो इसलिए मैं सोचा हूं कि इस वीडियो में पहले सभी जितने भी सूत्र का प्रयोग होता है सभी का मैं वीडियो बना देता हूं। तो चलिए देखते हैं पहला प्रश्न, पहला सूत्र क्या है। पहला सूत्र इस चैप्टर में जो पूछा जब जो प्रयोग होगा वो सूत्र है टी एन। सबसे इंपॉर्टेंट सूत्र है ये टी एन। टी एन वाला सूत्र आपसे पूछा जाएगा। टी एन के बराबर क्या होता है, तो टी एन बराबर होगा A plus N minus one into D. ये टी एन का सूत्र हो गया। आप टी एन के स्थान पर ए एन भी लिख सकते हैं और इस सूत्र के बिना इस चैप्टर का कोई भी सवाल सॉल्व नहीं होगा। ये पहला सूत्र हो गया। दूसरा सूत्र इसमें क्या प्रयोग होगा, डी बराबर। डी किसको कहते हैं, डी सार्वांतर का संकेत होता है। तो डी बराबर होता है दूसरा पद घटाओ पहला पद। तो दूसरा पद को हम टी टू से सूचित करते हैं, तो T two minus T one. तो ये आपका हो गया दूसरा सूत्र। अब तीसरा सूत्र क्या है, मोस्ट इंपॉर्टेंट सूत्र तीसरा है, वो है A.P बराबर। ये अक्सर कहता है A.P ज्ञात करें, आपको ए और डी निकाल कर A.P ज्ञात करना है। तो A.P बराबर सूत्र होगा A comma A plus D comma A plus two D, इसी प्रकार से चलता रहेगा। टू डी है, थ्री डी आएगा, चाहे फोर डी आएगा, फाइव डी आएगा, ये आता रहेगा। तो इसके लिए हम यहाँ पे डॉट डॉट डाल देते हैं। ये A.P का सूत्र हो गया। क्लियर। ए, ए हो गया प्रथम पद, ए प्लस डी दूसरा पद, ए प्लस टू डी तीसरा पद, ये सूत्र होगा। अब देखिए चौथा कौन सा सूत्र आपको इसमें पूछा जाएगा, कौन सा सूत्र का प्रयोग होगा, वो है एस एन। एस एन जब आपको यो A.P दिया हुआ रहेगा, उसमें से कहा जाएगा चार पाँच या दस पदों का योग ज्ञात कीजिए या पांच पदों का योग ज्ञात कीजिए, तो आप उस योग को कैसे आप उस A.P का योग ज्ञात करेंगे, तो उसके लिए आपको ये सूत्र का प्रयोग करना है N by two, N by two into two A plus N minus one into D. देखिए फिर से समझिए, एस एन, एस मतलब था सम, एन मतलब नंबर। मान लीजिए दस पदों को जोड़ना है या पंद्रह पदों को जोड़ना है, तो सम ऑफ टेन टर्म्स, तो यदि दस पद को जोड़ना है तो यहाँ पे दस हो जाएगा। तो ये एन बटे two into two A plus N minus one into D. Clear. ये डी हो गया सार्वांतर, ए हो गया प्रथम पद, एन हो गया नंबर ऑफ टर्म।
पांचवा सूत्र क्या लगेगा इसमें? पांचवा सूत्र लगेगा, पांचवा सूत्र नहीं, यही एस एन का दो फार्मूला होता है, एस एन बराबर N by two into A plus L. Clear? A हो गया प्रथम पद, एल हो गया अंतिम पद। यदि आपको एन दिया हुआ है, प्रथम पद है और अंतिम पद है, तो आप इस सूत्र का प्रयोग करके एस एन निकाल सकते हैं। देखिए एपी में ये महत्वपूर्ण सूत्र है और ये पांच सूत्र है एपी चैप्टर में। आपसे इस ये सब पांचों सूत्र का यदि सूत्र यदि आपको याद है तो आप सभी प्रश्न को आसानी से सॉल्व कर सकते हैं, है ना। आप देख लीजिए, वीडियो आपको बहुत ही आपके लिए उपयोगी होगा। ये वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट में ज़रूर बताइएगा। और भी इसी तरह का वीडियो मैं बनाते रहता हूँ। आ, हमारे चैनल पर आइए और भी वीडियो आप देखिए। आ, वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।